जम्मू कश्मीर के पुलवामा में हुई घटना ने कई परिवारों की खुशियाँ छीन ली। आज पूरा देश उन जाबाज जवानों की शहादत पर आँसू बहा रहा है। मांग की जा रही है कि सरकार इस शहादत का बदला ले। इन सब के बीच अब भारत सरकार ने Jaish-E-Mohammed के सरगना Masood Azhar पर शिकंजा कसने की तैयारी तेज कर दी है, जिसमें America ने भी भारत का साथ दिया है। धरती के स्वर्ग जम्मू कश्मीर में उन्नीस सौ नवासी के बाद से दहशतगर्दी ने सिर उठाना शुरू कर दिया था, लेकिन उन्नीस सौ अट्ठानवे में Jaish-E-Mohammed के उदय के बाद सूबे में आतंकी वारदातें लगातार बढ़ी हैं। भारत से कश्मीर को अलग करने के लक्ष्य के साथ ही Masood Azhar ने इस संगठन का गठन किया था। अजहर तब से लेकर अब तक घाटी में कई बड़ी वारदातों को अंजाम दे चुका है। 2016 में हुए उरी हमले में भी जैश का ही हाथ था। पठानकोट एयरबेस पर अटैक की साजिश भी अजहर ने रची थी। वहीं पुलवामा में हुए सबसे बड़े हमले में भी जैश का हाथ सामने आया है, जिसके बाद अब भारत अजहर पर शिकंजा कसने की तैयारी कर रहा है। Masood Azhar को संयुक्त राष्ट्र से वैश्विक आतंकी घोषित करने को लेकर भारत कई सालों से कोशिश कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान के जिगरी दोस्त चीन के अड़ंगे की वजह से अब तक भारत को सफलता नहीं मिल पाई। हालाँकि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद Jaish-E-Mohammed को पहले ही आतंकवादी संगठन घोषित कर चुका है, लेकिन भारत चाहता है कि Masood Azhar का हुक्का पानी पूरी तरह से बंद कर दिया जाए। इसलिए अब भारत ने America से मदद मांगी है। इस सिलसिले में आज भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval ने America के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जॉन बोल्टन से बात की। बोल्टन ने इस घटना पर दुख जताते हुए Masood Azhar को वैश्विक आतंकी घोषित करने के भारत के प्रयास के प्रति समर्थन किया। America ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की एक हजार दो सौ सड़सठ समिति के तहत सीमा पार आतंकवाद के खिलाफ भारत के आत्मरक्षा के अधिकार के प्रति समर्थन जताया है। साथ ही दोनों देशों के राष्ट्रीय सलाहकारों ने प्रतिबद्धता जताई है कि पाकिस्तान, भारत, America या अन्य क्षेत्र में अन्य देशों को निशाना बनाने वाले समूहों को सुरक्षित पनाहगार देना बंद करे। DBLIVE की रिपोर्ट।